Guys, welcome to all of you learn with me. स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel learn with me में। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो प्लीज़ इसे SUBSCRIBE कर लीजिएगा और अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक कीजिएगा और मैक्सिमम शेयर कीजिएगा। अभी तक हमने क्या क्या पढ़ लिया? अभी तक हमने सर्कल वाले पढ़ लिए और क्या पढ़ लिया? स्क्वायर वाले, ठीक है। तीन दोनों में हमने क्या देखा था? तीन तीन टाइप के क्वेश्चन देखे थे, ठीक है। अब हम आज क्या पढ़ेंगे? आज हम पढ़ेंगे triangle वाले क्वेश्चन, ठीक है। triangle वाले Sitting Arrangement आज हम पढ़ेंगे। इसमें भी तीन टाइप के ही रहते हैं, ठीक है। एक रहेगा इनसाइड, एक रहेगा आउटसाइड, एक रहेगा इनसाइड प्लस आउटसाइड, ठीक है। ये रहेगा केंद्र की तरफ, ये रहेगा केंद्र के बाहर और एक केंद्र के अंदर और बाहर दोनों वाला, ठीक है। तो आज हम इसमें से क्या पढ़ेंगे? आज हम इनसाइड वाले क्वेश्चन को पढ़ेंगे, ठीक है। अगर मैं बात करूं इनसाइड वाले क्वेश्चन की तो इसमें भी दो तरीके के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। कितने तरीके से पूछे जाएंगे? दो टाइप के, ठीक है। दो टाइप के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो अब वो किस किस टाइप के हो सकते हैं, तो चलिए उन पर बात करते हैं, ठीक है। triangle में अगर मैं बात करूँ इनसाइड की तो दो टाइप के रहेंगे। एक ऐसा triangle रहेगा, ठीक है। एक में कैसे बैठ सकते हैं हम? एक में तीन तीन व्यक्ति हैं, तीनों को मैंने मिडिल साइड पे बैठा दिया, ठीक है। और बाकी के तीन व्यक्ति को हमने कहाँ बैठा दिया? कॉर्नर पे। इस पे छः व्यक्तियों का मैक्सिमम पूछा जाता है, ठीक है। छः व्यक्तियों का ही पूछा जाता है, ठीक है। अगर मैं बात करूँ दूसरे टाइप वाले की, ये तो हो गया हमारा पहला टाइप, ठीक है। दूसरे टाइप में किस तरीके से पूछा जाएगा? कॉर्नर और मिडिल को ना बोल के सिर्फ क्या करेगा ये, मिडिल वाले पे ही दो दो व्यक्तियों को बैठा देगा, ठीक है। ये दो तरीके के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो मैं जब इन क्वेश्चंस को कराऊंगी तो इनका आपको मैं डिटेल में बताऊंगी कि किस तरीके से हम इसमें मैक्सिमम स्कोर कर सकते हैं, ठीक है। और कम से कम टाइम में आपको इन क्वेश्चंस को करने में ज़्यादा से ज़्यादा तीन मिनट, ठीक है। मैं तीन मिनट ज़्यादा ही बोल दी, दो से ढाई मिनट में ये क्वेश्चन क्या हो जाते हैं, सॉल्व हो जाते हैं, ठीक है। दो मिनट या दो से ढाई मिनट में ये क्वेश्चन क्या हो जाते हैं, सॉल्व हो जाते हैं, आराम से सॉल्व हो जाते हैं, ठीक है। बहुत ईजिली हम इसको कर पाते हैं, ठीक है। बहुत बड़ा क्वेश्चन इसमें बिल्कुल भी नहीं पूछा जाता है, ठीक है, क्योंकि रहते तो मात्र छः ही व्यक्ति हैं, तो आसानी से हम क्या कर सकते हैं, triangle में इसे सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। triangle में छः ही व्यक्ति रहते हैं तो हम क्या करते हैं, इसको दो से ढाई मिनट में हम इसे सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। तो चलिए चलते हैं हम अपने क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन ये रहा HINDI पे, ठीक है। आप इसका स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हैं। तो चलिए अब चलते हैं हम अपने इंग्लिश के क्वेश्चन की तरफ, ठीक है। इंग्लिश का क्वेश्चन ये रहा। अब क्या करेंगे, हम इसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं, ठीक है। मैं बताऊंगी अभी कि क्वेश्चन को इस तरीके की किस तरीके से सॉल्व किया जाएगा, ठीक है। तो क्या लिखा हुआ, सबसे पहले six person I J K L M N, ठीक है, छः व्यक्ति हैं, are sitting in a triangular table, ठीक है। अब वो छः व्यक्ति कहाँ बैठे हुए हैं, एक ऐसे ट्रायंगुलर टेबल में बैठे हुए हैं, ठीक है। अब किस तरीके से बैठे हैं तो ये इन्फॉर्मेशन आपको आगे लिखी हुई दे दी जाएगी क्वेश्चन में, ठीक है। क्या बोल रहा है, in which two person are sitting in each middle side, ठीक है। अब क्या बोल रहा है कि हर मध्य भाग में क्या है, दो व्यक्ति बैठे हुए हैं, ठीक है। तो अब हमें बता दिया कि ये किस टाइप का क्वेश्चन है, ऐसे वाला क्वेश्चन है कि ऐसे वाला क्वेश्चन है, ठीक है। तीन कॉर्नर तीन मिडिल वाला है कि दो दो मिडिल वाला है, तो ठीक है। इसे हमने क्या बता दिया, इसने इस टाइप का क्वेश्चन है ये इसने बता दिया हमें, ठीक है। तो हम सॉल्व कैसे करेंगे, ऐसे, ठीक है। ये हमें इन्फॉर्मेशन देख के क्वेश्चन से पता चल गई। और क्या बोल रहा है, they are facing inside, ठीक है। अब ये कहाँ फेस किए हुए हैं, इनसाइड, ठीक है। तो हमने क्या किया, ऐसे बना लिया, दो दो व्यक्ति बैठे हुए हैं, ठीक है। वो कहाँ देख रहे हैं, इनसाइड, ठीक है। अब सब में मुझे ऐसे एरो करने की ज़रूरत है क्या, नहीं। क्यों, क्योंकि एक मैंने ऐसे इनसाइड बना दिया, मतलब क्या है, सभी इनसाइड देख रहे हैं, ठीक है। इतनी बातें समझ में ही। ये हमने बना दिया दो दो व्यक्ति और मैंने फेस कर दिया अंदर, ठीक है। अब क्या बोल रहा है आगे, K sits third left of I. अब के कहाँ बैठा हुआ है, थर्ड लेफ्ट पे है किसके, आई के। अब मैं यहाँ से क्वेश्चन स्टार्ट कर सकती हूँ क्या, तो मैं देखूँगी जब भी इस टाइप का क्वेश्चन दिया रहेगा, हम हमेशा दो डायग्राम बना के चलते हैं, ठीक है। हम हमेशा क्या करेंगे, दो डायग्राम बना के चलेंगे। अब वो दो डायग्राम कैसे बनेगा इसमें भाई, इसमें आपको हमेशा क्या रहता है, कंडीशन पे क्वेश्चन दिया रहता है, ठीक है। कंडीशन पे दिया रहेगा, आपको बता देगा, या तो क्वेश्चन में ऐसा लिखा रहेगा कि मान लो यहाँ पे ए है, मान लो यहाँ पे बी है, तो या तो क्वेश्चन में ऐसा दिया रहेगा कि ए और बी क्या है, अलग अलग साइड पे है, ठीक है। तो आपका ये क्वेश्चन सही हो जाएगा। या फिर बोल देगा ए और बी एक ही साइड पे है, तो ये तो गलत हो गया। तो हमारा जो हम दूसरा डायग्राम बनाए रहेंगे उसमें वो ज़रूर ऐसा एक ना एक बनेगा, ठीक है। तो इसी वजह से हम क्या करते हैं, दो डायग्राम इसमें बना के चलते हैं, क्योंकि इसमें सबका फेस तो इन साइड है और सब मिडिल साइड पे ही बैठे हैं और सब कोई ना कोई क्या रहेगा, एक दूसरे का नेबर तो रहेगा ही, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, इसमें कुछ ना कुछ हमें ऐसी इन्फॉर्मेशन दे दी रहेगी जिससे हमारा एक डायग्राम गलत रहता है और दूसरा डायग्राम सही रहता है। तो हम क्या करते हैं, इसमें इस टाइप वाले क्वेश्चन में हमेशा दो डायग्राम बना के चलेंगे, ठीक है। तो चलिए हम बना लेते हैं दो डायग्राम अपना। ये ऐसे रहा, एक मैंने बना लिया, ये भी ऐसे, ठीक है। और सब कहाँ देख रहे हैं, सेंटर की तरफ, ठीक है। अब क्या बोल रहा था, इसने बोला था K sits third left of I. अब मैं क्या करूँगी, के को एक बार मैं यहाँ पे लिख लेती हूँ और के को एक बार यहाँ पे लिख लूँगी, ठीक है। आई के थर्ड लेफ्ट पे है तो चलो आई को लिख लेते हैं, या फिर के को लिखो, जैसा भी है बात क्या है सेम है, ठीक है। आई को लिख लेते हैं हम यहाँ पे, आई को लिख लेते हैं हम यहाँ पे, ठीक है। के अगर मैं यहाँ पे लिखती तो आई इस तरफ कहीं पे आ जाता, ठीक है। आई के थर्ड लेफ्ट पे के आता तो आई कहीं पे इस तरफ आ जाता, के इस तरफ आ जाता, ठीक है। पर हम क्या करेंगे, आई को ही लेके चलते हैं, ठीक है। क्या बोल रहा है, आई के के आई के थर्ड लेफ्ट पे कौन है, के है, ठीक है। K sits third left of I बोल रखा है, ठीक है। आई के थर्ड लेफ्ट पे के है। अभी हम क्या करते हैं, डायरेक्ट हम अपनी सारी इन्फॉर्मेशन को यहाँ पे नोट कर लेते हैं, उसके बाद डायरेक्ट हम क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो चलिए और पढ़ लेते हैं और आगे क्या लिखा हुआ है इसमें, who sit second right of L, ठीक है। के है, आई है, के है, आई है, फिर क्या हु लिखा हुआ है, ठीक है। तो हु किसके लिए यूज़ हो रहा है, आई के लिए। क्या बोल रहा है, who sit second right of L. अब आई क्या है, सेकंड राइट पे है किसके, एल के, ठीक है। इतनी बातें समझ में हमने क्या किया, सिर्फ क्वेश्चन में जैसा जैसा बोला हमने क्या किया वैसा वैसा लिख लिया, ठीक है। अब बोल रहा है I is neighbour of J. अब आई क्या है, नेबर है, पड़ोसी है किसका, जे का, हमने लिख लिया। और क्या बोला है, but J is not the neighbour of L, पर जे क्या है, एल का नेबर नहीं है। इसमें क्या बोल दिया इसने, नेबर नहीं है, तो हमने नेबर लिख के रॉन्ग का निशान लगा लिया, ठीक है। और क्या बोल रहा है, N is neighbour of J. अब बोल रहा है कि एन क्या है, पड़ोसी है किसका, जे का, ठीक है। आगे क्या बोल रहा है, K and N are sitting in same side. अब इसने देखो, अब इसने बता दिया कि के और एन क्या है, सेम साइड पे, ठीक है। इसने क्या बता दिया हमें, के और एन क्या है, सेम साइड पे। तो अब इससे क्या रहेगा हमारा, एक डायग्राम कैंसिल होगा और एक डायग्राम बनेगा हमारा सही, ठीक है। इस इन्फॉर्मेशन से ही हमें पता चल जाएगा। अब मैं क्वेश्चन समझाऊंगी तो आप लोग को बेहतर समझ आएगा, ठीक है। तो चलिए चलते हैं हम क्वेश्चन की तरफ। क्या बोल रहा है देखो, हम मैंने अभी यहाँ पे क्या कि सारी इन्फॉर्मेशन नोट कर ली। अब मुझे इस क्वेश्चन से क्या कुछ लेना देना नहीं है, मैं सीधे क्या करूँगी, इन इन्फॉर्मेशन को देखूँगी और अपना क्वेश्चन ड्रॉ कर लूँगी, ठीक है। आई के थर्ड लेफ्ट पे कौन है, के आई ये रहा सेंटर की ओर देख रहा है आई, ठीक है। आई ये रहा सेंटर की ओर देख रहा है, तो इसके थर्ड लेफ्ट पे ये क्या हो जाएगा मेरा लेफ्ट साइड, ये क्या हो जाएगा मेरा राइट साइड। मुझे जाना है लेफ्ट की तरफ, तो मैं लेफ्ट की साइड मुड़ जाऊंगी कितने बार, तीन बार, ठीक है। आई के ये पहला लेफ्ट, ये दूसरा लेफ्ट और तीसरे लेफ्ट पे कौन है, के है, ठीक है। और क्या बोल रहा है, आई के तीसरे लेफ्ट पे अब के लूँगी तो ये आई ये रहा, इसका ये फर्स्ट लेफ्ट, सेकंड लेफ्ट और थर्ड लेफ्ट पे कौन आ गया, के। ये इन्फॉर्मेशन हो गई। अब बोल रहा है एल के सेकंड राइट पे आई के, तो अब एल किस तरफ हो जाएगा, एल अगर मैं यहाँ पे ले लूँ तो एल के सेकंड राइट पे तो ये फर्स्ट राइट, ये सेकंड राइट इधर आना आ जाएगा, तो आई वहाँ पे आएगा क्या, नहीं। आई किस साइड है, आई है इधर हमारा यहाँ पे बना हुआ, तो आर एल कहाँ जाएगा, एल ये रहा, इसका फेस सेंटर की तरफ है, तो इसके सेकंड राइट पे कौन आ गया, आई आ गया, ठीक है। एक मिनट, ये तो फर्स्ट राइट हो गया, हम सेकंड राइट पे लेना है हमें, ठीक है। ये एल आ गया, एल के सेकंड ये फर्स्ट राइट और ये सेकंड राइट पे आई आ गया, ठीक है। इतनी बातें समझ में आई। आई के थर्ड लेफ्ट पे के था, आई के एक दो तीन थर्ड लेफ्ट पे के ले लिया हमने, एल के सेकंड राइट पे एक दो हमने क्या ले लिया, आई ले लिया, ठीक है। इस पे भी हम ले लेते हैं, एल के सेकंड राइट पे, एल के सेकंड राइट पे के ले लेते हैं, ठीक है। तो एल यहाँ पे आ जाएगा, तो ये फर्स्ट राइट और ये सेकंड राइट, ठीक है। के एल और आई क्या हो गए हमारे, फिक्स हो गए, ठीक है। अब क्या बोल रहा है, आई नेबर है किसका, जे का, तो अब जे यहाँ पे भी आ सकता है, यहाँ पे भी, जे यहाँ पे भी आ सकता है, जे यहाँ पे भी, तो हम इसे क्या करते हैं अभी नहीं लिखते हैं, ठीक है। दो जगह है हमारे लिए, एल की दो जगह हमारे लिए है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, अभी नहीं लिखते इसको। आगे क्या बोल रहा है, देखो जे नेबर नहीं है एल का, हम देखो अब जे यहाँ पे आना था, जे यहाँ पे आना था, अब इसने डायरेक्ट बोल दिया कि जे क्या है, नेबर नहीं है एल का, मतलब यहाँ पे तो आएगा नहीं, तो जे की जगह कहाँ फिक्स हो गई, ये वाला डायग्राम में यहाँ पे। अगर मैं दूसरे डायग्राम की बात करूँ तो जे नेबर नहीं है एल का, तो किधर आ जाएगा, जे के लिए दो प्लेस थी, जे नेबर था आई का पर नेबर नहीं है एल का, तो ये वाला क्या हो गया, गलत हो गया, ठीक है। तो जे कहाँ फिक्स हो गया, यहाँ पे। इतनी बातें समझ में आ गई। अब बोल रहा है एन नेबर है किसका, जे का, तो एन तो इधर आई का नेबर हो गया, तो सॉरी जे तो इधर आई का नेबर हो गया, अब एन किधर आ जाएगा, इस साइड पे, ठीक है। यहाँ तक कोई दिक्कत। अब क्या बोल रहा है, इतना हो गया हमारा, ठीक है। अब क्या बोल रहा था, देखो एन नेबर है जे का, यहाँ पे जे का नेबर आई आ गया तो यहाँ पे एन आ जाएगा, ठीक है। अब बचा कौन है, एक ही प्लेस बची है, वो भी किसी एम की, तो एम कहाँ पे आ जाएगा, यहाँ पे, एम कहाँ पे आ जाएगा, यहाँ पे, ठीक है। इतना फिक्स हो चुका है हमारा, यहाँ तक की इन्फॉर्मेशन कंप्लीट हो चुकी है, ठीक है। अब बची कौन सी इन्फॉर्मेशन, अब दो डायग्राम मिल रहे हैं, देखो अब पर ऐसा तो पॉसिबल नहीं है कि हमें दो डायग्राम मिले, तो हम क्या करेंगे, आगे इन्फॉर्मेशन लिखिए, इससे हमारा एक डायग्राम फिक्स हो जाएगा। क्या बोल रहा है, के और एन जो है वो क्या है, सेम साइड पे है, ठीक है। यहाँ पे के और एन अलग अलग साइड पे आ रहे हैं, एक ये वाली साइड पे आ रहा है और दूसरा ये वाली साइड पे, तो ये डायग्राम बनेगा क्या, नहीं, क्यों, क्योंकि के और एन तो साथ में होना चाहिए। तो ये वाला जो हमारा डायग्राम है उसमें के और एन क्या आ रहे हैं, एक साथ आ रहे हैं, मतलब ये हमारा क्या हो गया, सही हो गया, ठीक है। हमारा डायग्राम कौन सा बना, ये वाला, एक हमारा गलत आ गया, ठीक है। मैं यही बोल रही थी कि अगर एक, एक भी इन्फॉर्मेशन हमें ऐसी दी रहेगी जिससे कि हमें पता चल जाएगा कि कौन सा डायग्राम सही होगा और कौन सा गलत होगा। अगर मैं इसे, आप लोग इसे हमेशा ऐसे ही बनाना कि दो डायग्राम लेना है उसके बाद ही, पर अगर आप लोग ऐसा करेंगे कि नहीं हम एक डायग्राम लेके चलते हैं, पहले यहाँ पे ले लेते हैं, ये अगर सही हो गया तो ठीक, नहीं तो हम इसे लेंगे, सही हो गया तब तो सही बात है, पर अगर गलत हो गया तो आपको पूरी डबल मेहनत लग जाएगी, ठीक है, जिसकी वजह से टाइम बहुत वेस्ट होता है, ठीक है। और एग्ज़ाम में टाइम की कीमत बहुत ज़्यादा होती है, तो कभी भी ऐसा काम ना करें, हमेशा दो डायग्राम लेके चलें, फटाफट क्या करें इसको जमाते हुए चलें, ठीक है। समझाने में टाइम लगता है, पर जब हम बनाते हैं ये दो से ढाई मिनट नहीं लगता इसको सॉल्व करने में, ठीक है। दो तीन लाइन ही तो रहती है ट्रायंगल वाले में पढ़ने की, आसानी से ही सॉल्व हो जाता है, ठीक है। तो चलो अब चलते हैं हम अपने दूसरे क्वेश्चन की तरफ। ये रहा हिंदी पे, ठीक है, आप इसका स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हैं। अब ये रहा, हम चलते हैं अब अपने इंग्लिश की तरफ, ठीक है। ये रहा इंग्लिश पे क्या लिखा हुआ है अब ये, अभी हमने क्या पढ़ा था, ये दो दो वाले पढ़े थे, ठीक है। अब हम कैसे पढ़ेंगे, एक तीन कॉर्नर पे रहेंगे और तीन मिडिल पे रहेंगे, ठीक है। अभी हम क्या पढ़ रहे हैं, फेसिंग इन साइड, ठीक है, इन साइड वाले अभी हम पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो ये रहा क्वेश्चन, अब हम इसको पढ़ते हैं। क्या बोल रहा है, सिक्स पर्सन, इसमें कौन कौन से बंदे दिए हुए हैं? छः, A B C D E F, ठीक है, छः व्यक्ति हैं, are sitting in a triangular table. अब ये क्या कहाँ बैठे हुए हैं? ट्रायंगुलर टेबल में, ठीक है। और बैठे किस टाइप से हैं आगे बता दिया गया है हमें। Three of them sit at corner, तीन व्यक्ति कहाँ बैठे हुए हैं? कॉर्नर पे, ठीक है। And three of them sit at the middle side, और तीन व्यक्ति मध्य भाग में बैठे हुए हैं, ठीक है। इतनी बातें समझ में। और सबका फेस कहाँ है? इनसाइड, ठीक है। सबका फेस कहाँ है? इनसाइड, ठीक है। And they are facing inside. अब क्या बोल रहा है आगे? F sits fourth right of A. अच्छा, कल कल की बात करूँ अगर मैं, कल मैंने एक आप लोग को स्क्वायर वाला जो एक क्वेश्चन करवाया था, कल हमने स्क्वायर वाला एक क्वेश्चन पढ़ा था, है ना, उस पर हमने क्या किया था, मैंने एक इन्फॉर्मेशन गलती से बाई मिस्टेक मुझसे वो टाइप नहीं हो पाई थी, ठीक है, वो छूट गई थी, वो आप लोगों को स्क्रीन पे शो नहीं हो रहा था क्वेश्चन पे, जो हम दूसरे एक क्वेश्चन करा था जिसमें वी यू वगैरह था, उसमें लिखा हुआ था V is not neighbour of U, ठीक है, वो लिखा हुआ नहीं था, बाई मिस्टेक वो टाइप नहीं हो पाया, तो उसके लिए मैं आप लोगों से सॉरी कहती हूँ, ठीक है। अगली से अगली बार से ऐसी गलती नहीं होगी, ठीक है। वो आप अपने क्वेश्चन में नोटबुक में उसे नोट कर लेना कि वी नेबर नहीं था यू का, ठीक है। मैंने इन्फॉर्मेशन पे लिखा था बट वो टाइप नहीं हो पाया, ठीक है। तो चलिए अब हम बात करते हैं इस क्वेश्चन की, ठीक है। यहाँ तक समझ में आया, छः व्यक्ति हैं, ठीक है, तीन कॉर्नर पे बैठे हुए हैं और तीन व्यक्ति कहाँ बैठे हुए? मिडिल साइड पे, और वो सब के सब कहाँ देख रहे हैं? सेंटर की तरफ, ठीक है। इतनी बातें समझ में आई। अब क्या बोल रहा है आगे, F sits fourth right of A. अब इसने बता दिया एफ कहाँ है, फोर्थ राइट पे है, कहाँ पे? ए। अब इस टाइप के क्वेश्चन में एक ज़रूरी बात क्या रहती है, हमें जो ध्यान रखना है, हमें जब तक पता नहीं रहेगा कि कोई कॉर्नर पे बैठा है कि कोई मिडिल साइड पे बैठा है, ठीक है, फेस तो हमें पता है सबका इन साइड है, कॉर्नर पे और मिडिल नहीं है, तब तक हम कुछ भी नहीं बोल सकते, ठीक है। अगर किसी का ये बता दिया रहेगा कि कॉर्नर पे है कि मिडिल पे है, तब हम उससे रिलेटेड हम स्टार्ट कर सकते हैं। पर शर्त क्या होती है इसमें कि उससे रिलेटेड भी कुछ हमें एडिशनल इन्फॉर्मेशन दी हो, ठीक है। अगर ये नहीं पता रहेगा, सिर्फ कॉर्नर और मिडिल पता है, उससे रिलेटेड कुछ इन्फॉर्मेशन ही नहीं दी है। मान लो इस क्वेश्चन में ए से रिलेटेड, मान लो ऐसा, ठीक है, इस क्वेश्चन में ए से रिलेटेड सिर्फ इतना बोल दिया कि ए कहाँ बैठा हुआ है, ए बैठा हुआ है कॉर्नर पे, ऐसा बोल दिया इसने, ठीक है, और ए का कुछ भी नहीं दिया हुआ है, तो हम स्टार्ट कर पाएंगे क्या? नहीं। ए से रिलेटेड हमें कुछ और इन्फॉर्मेशन दे तब तो हम बता सकते हैं, ठीक है। तो हम इस क्वेश्चन में क्या करेंगे, कॉर्नर मिडिल देखेंगे, अगर कॉर्नर मिडिल मिल गया तो जिस बंदे का दिया हुआ है उससे रिलेटेड इन्फॉर्मेशन देखेंगे, ठीक। अगर दी हुई होगी तो हम क्वेश्चन स्टार्ट कर लेंगे, नहीं तो नहीं तो फिर हम क्या करते हैं, फिर से हम दो डायग्राम बनाएंगे। एक बार इस ए को मैं कहाँ ले लूँगी, ए के फोर्थ राइट बोल रहा है, तो अब इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग एक बार मैं ए को सेंटर पे ले लूँगी, बीच पे, और मिडिल साइड पे, और एक बार ए को कॉर्नर पे ले लूँगी। इतनी बातें समझ में आई। तो चलिए चलते हैं हम क्या लिखा हुआ है। सबसे पहले मैं एक ऐसे डायग्राम बना ली, ठीक।
सेंटर की तरफ, ठीक है। और हमने लिख लिया F sits fourth right of A, ये मैंने लिख लिया। चलिए अब हम जल्दी जल्दी इन्फॉर्मेशन नोट कर लेते हैं। B sits second left of D, B कहाँ बैठा हुआ है, सेकंड लेफ्ट पे है किसके, डी के, ठीक है। अब क्या बोल रहा है आगे, F sits fourth right of A हो गया, B sits second left of D हो गया। अब बोल रहा है E sits second left of F, E कहाँ बैठा हुआ है, सेकंड लेफ्ट पे है एफ के, ठीक है। अब क्या बोल रहा है, C is not neighbour of E, क्या बोल रहा है, सी नेबर नहीं है किसका, ई का, ठीक है। अब क्या बोल रहा है, सी सिट्स एट कॉर्नर। अब मुझे बता दिया सी कहाँ पे बैठा हुआ है, कॉर्नर पे, ठीक है। सी कहाँ पे बैठा हुआ है, सी बैठा हुआ है कॉर्नर पे, ठीक है। तो अब मैं इसको कैसे बनाऊंगी, सी कॉर्नर पे है, मैंने लिख लिया सी कॉर्नर पे है। अब सी नेबर नहीं है ई का, ठीक है, तो ई यहाँ नहीं आना, ई यहाँ नहीं आना। अब एफ के सेकेंड लेफ्ट पे ई दिया हुआ है, ठीक है, ये सी कॉर्नर पे लिख लिया हमने, फिर सी नेबर नहीं है ई का लिख लिया हमने, ठीक है। अब एफ के सेकेंड लेफ्ट पे ई है, तो अब ई के लिए तो तीन तीन प्लेस बची है, तो हम इससे स्टार्ट कर पाएंगे क्या, नहीं। तो हम क्या करते हैं, हमें कुछ भी इंफॉर्मेशन नहीं पता, तो हम क्या करते हैं, दो डायग्राम हम अपना बना के चलेंगे, ठीक है। अब दो डायग्राम बना के चलेंगे तो उसको भी हम किस तरीके से सॉल्व करेंगे ये हम देखते हैं, ठीक है। ये इन्फॉर्मेशन हम हटा देते हैं। अभी मैंने ये दूसरा डायग्राम भी बना लिया, ठीक है। ये तीन कॉर्नर पे आ गए, ये तीन मिडिल पे आ गए, सेंटर की तरफ फेस है, ठीक है। अब देखो, अब लिखा हुआ है ए के फोर्थ राइट पे एफ है। अब मैं ए को एक बार लिख लेती हूँ बीच वाले पे, मिडिल साइड पे, ए को एक बार लिख लेती हूँ कॉर्नर पे, ठीक है। अब बोल रहा है ए के फोर्थ राइट पे एफ है। अब ये क्या हो गया मेरा राइट साइड सेंटर की तरफ, ठीक है। तो ए के फोर्थ राइट पे कौन आ जाएगा, एफ। तो हम लिख लेते हैं एक दो तीन और ये चौथे पे कौन आ गया, एफ आ गया, ठीक है। यहाँ पे भी एक दो तीन और ये चौथे पे कौन आ गया, एफ आ गया, ठीक है। इतना समझ में आया। अब क्या बोल रहा है आगे, डी के सेकेंड लेफ्ट पे बी है। अब एफ और ए पता है, डी भी पता है क्या नहीं, तो इस इस इंफॉर्मेशन को हम क्या करते हैं अभी स्किप कर देते हैं, ठीक है। और क्या बोल रहा है देखो, अब ये दो इन्फॉर्मेशन हो गया, एक हम एक से हमने नोट कर लिया और एक को क्या किया हमने अभी स्किप कर दिया, ठीक है। अब क्या लिखा है आगे, एफ के थर्ड लेफ्ट पे ई है। अब एफ मुझे पता है, अब एफ सेंटर की ओर देख रहा है तो इसका थर्ड लेफ्ट कौन सा हो जाएगा, ये हो जाएगा इसका लेफ्ट साइड, ठीक है। तो थर्ड लेफ्ट पे हमें क्या लेना है, ई लेना है, ठीक है। क्या आ गया, एक लेफ्ट, ठीक है, ये पहला लेफ्ट, ये दूसरा लेफ्ट, कौन आ गया, ई आ गया, ठीक है। एफ के सेकेंड लेफ्ट पे लेना है हमें ई, ठीक है। एफ के सेकेंड लेफ्ट पे हमने ई ले लिया, वैसे ही हम यहाँ पे क्या करेंगे, एफ के सेकेंड लेफ्ट पे ई ले लेंगे, ठीक है। ये यहाँ पे ई आ गया। अब क्या बोल रहा है देखो, सी नेबर नहीं है, ई का मतलब सी यहाँ नहीं आना, सी यहाँ नहीं आना, तो सी के लिए एक ही प्लेस बची यहाँ पे, ठीक है। वैसे ही सी यहाँ नहीं आना, यहाँ नहीं आना, तो सी के लिए एक ही प्लेस बची यहाँ पे। इतनी बातें क्लियर है बिल्कुल, ठीक है। अभी तक हमने क्या किया, जो जो क्वेश्चन बोला हमने क्या किया उसे लिख लिया। अब क्या बोल रहा है, देखो चार व्यक्ति हमारे क्या हो चुके हैं, फिक्स हो चुके हैं, ठीक है। ये चार व्यक्ति क्या हो चुके हैं हमारे, फिक्स हो चुके हैं। देखो अब क्या बोल रहा है, डी के सेकेंड लेफ्ट पे कौन है, बी है, ठीक है। अगर मैं डी को यहाँ ले लूँ तो ये क्या हो जाएगा, डी का लेफ्ट साइड, तो लेफ्ट साइड पे तो सी आ जाएगा सेकेंड लेफ्ट पे, तो ये डी यहाँ पे आएगा क्या, नहीं आएगा, ठीक है। तो डी कहाँ पे आ जाएगा, डी आ जाएगा हमारा यहाँ पे, ठीक है। डी का अब सेकेंड लेफ्ट पे कौन आ गया, बी आ गया, ठीक है। इतनी समझ में आई इतनी बात। अब यहाँ पे देखूँ अगर मैं तो डी के सेकेंड लेफ्ट पे बी आना, डी मैं यहाँ पे ले लूँगी तो ये वाला लेफ्ट साइड पे कौन आ गया, सी, बी क्या आ जाएगा, राइट पे आ जाएगा, ये राइट साइड हो जाएगा आपका, तो राइट पे आ जाएगा डी बी। तो हम क्या करेंगे, कहाँ पे लेंगे, इस साइड पे लेंगे हम, ठीक है। हम क्या लेंगे, डी को इस साइड पे लेंगे। अब डी ये रहा, डी के सेकेंड लेफ्ट पे कौन आ गया, बी आ गया, ठीक है। ये अब इतनी इन्फॉर्मेशन से क्या हुआ हमारा, ये दो डायग्राम कंप्लीट हो गए। अब एक इन्फॉर्मेशन दी हुई है, सी कहाँ बैठा हुआ है, कॉर्नर पे, ठीक है। दूसरे डायग्राम पे आप देख सकते हैं सी तो बीच पे बैठा हुआ, तो ये डायग्राम काम करेगा क्या, नहीं, ठीक है। ये डायग्राम काम करेगा क्या, नहीं। क्यों नहीं करेगा, क्योंकि सी कहाँ बैठ गया, मिडिल साइड पे, जबकि सी को कहाँ बैठाना है हमें, कॉर्नर पे। अब पहले डायग्राम पे मैं देख सकती हूँ सी कहाँ बैठा हुआ है, कॉर्नर पे बैठा हुआ है, मतलब ये डायग्राम क्या है, बिल्कुल सही है, ठीक है। आप देख सकते हैं कि कितनी जल्दी ये क्वेश्चन सॉल्व हो जाते हैं, ठीक है। तो चलिए हम यहाँ सेशन को एंड अप करते हैं। उम्मीद करती हूँ कि आपको ये सेशन पसंद आया होगा, ठीक है। अगर आप चाहते हैं कि इस तरीके की वीडियो आप और देख पाएँ तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और मैक्सिमम शेयर कीजिएगा, ठीक है। जितने, जितना हो सके उतने लोगों को जोड़ने की कोशिश कीजिएगा, ठीक है। तो आज हमने क्या सीख लिया, आज हमने सीखा triangle वाला Sitting Arrangement, वो भी इन साइड में दो टाइप का हमने सीख लिया, ठीक है। कल हम पढ़ेंगे आउटसाइड पे, उस पर जितने भी क्वेश्चन बन पाएंगे मैं वो क्वेश्चन लेके आऊँगी और आपको समझाऊंगी, ठीक है। तो चलिए सेशन को एंड अप करते हैं। Till then keep learning, keep practicing. Thank you and bye bye.